Hello friends, good evening, welcome to the noble profession. Myself Aastha स्वागत करते हैं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज है चार सितंबर और यूपीसीएचओ का आज एग्ज़ाम हुआ है। तीन शिफ्ट में सात सितंबर को भी एग्ज़ाम होने वाला है। ऑल द बेस्ट मैंने सुबह बोला था, तो candidate के जो एग्ज़ाम थे, सुनने में आ रहा है कि उनका जो Paper था वो बहुत ही ज़्यादा Hard था। मैंने कम्युनिटी सेशन में एक पोल डाला हुआ था, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 88% लोगों ने रिस्पॉन्स किया है, जिसमें Paper का शिफ्ट जो था वो Hard था। आप यहाँ पे देख सकते हो कि लगभग दो सौ अड़सठ लोगों ने कमेंट किया है अभी दो तीन घंटे के अंदर में, दो घंटे के अंदर में। तो इसमें बहुत सारे कमेंट्स भी आए हुए हैं, जिसमें candidate ने बताया कि सारे लगभग सभी शिफ्ट के Paper Hard थे, चाहे वो मॉर्निंग शिफ्ट का हो, चाहे वो इवनिंग शिफ्ट का हो और चाहे वो आफ्टरनून शिफ्ट का हो, तो सारे के सारे Paper बहुत ही ज़्यादा Hard थे। लोग कह रहे हैं कि जो Paper था वो नॉर्थ सेट के लेवल का था। तो मैं बताने वाली हूँ कि इस Paper का क्या पैटर्न था। कम्युनिटी सेशन में मैंने एक पोल डाला हुआ था जिसमें मैंने पूछा था कि Paper कैसा रहा, तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि 88% लोगों ने रिस्पॉन्स किया है कि जो Paper था वो बहुत ही Hard था। आप देख सकते हो कि 271 वोट मिले हैं और लगभग दो घंटे के अंदर ही इतने ज़्यादा रिस्पॉन्स आए हैं, तो उसके अनुसार जो Paper का लेवल था वो Hard था। कमेंट्स भी बहुत सारे candidate ने मुझे किया है और मेरे जानने में भी जिन लोगों ने एग्ज़ाम दिया था तो उनसे मैंने कॉन्टैक्ट किया, तो Paper जो था चाहे वो मॉर्निंग शिफ्ट का हो, इवनिंग शिफ्ट का हो या आफ्टरनून शिफ्ट का हो, तो वो Paper बहुत ही ज़्यादा Hard था। कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये नॉर्सेट के लेवल के क्वेश्चन अब इस Paper में आ रहे हैं, तो आप इस कमेंट से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह का Paper था। अब मैं बताऊं कि Paper तो जैसा हुआ, अब सात सात तारीख वालों के लिए क्या इसे ट्रिक लेने की ज़रूरत है। एक टाइम था कि जब यूपी का एग्ज़ाम होता था, चाहे वो सीएचओ का हो या फिर एनएचएम का हो, तो इतने बेसिक लेवल के क्वेश्चन आते थे वन लाइनर कि कोई भी 80 क्वेश्चन तो एकदम 100% करेक्ट करके आए, मतलब 80% क्वेश्चन करेक्ट करके आ जाए। लेकिन अब कुछ टाइम से जो एग्ज़ाम हो रहा है, चाहे वो UPNHM का स्टाफ नर्स वाला हो या फिर सीएचओ का हो, तो Paper के जो क्वेश्चंस आ रहे हैं बहुत ही ज़्यादा हाई लेवल के आ रहे हैं, दिमाग को घुमाने वाले क्वेश्चन। तीस क्वेश्चन तो आपके नर्सिंग से रिलेटेड नहीं होते हैं, बाकी जो सेवेंटी क्वेश्चन होते हैं वो नर्सिंग के ही क्वेश्चन होते हैं, लेकिन क्वेश्चन के लैंग्वेज को घुमा देते हैं, तो इसलिए थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है। इसके अभी मैं यूपीपीएससी की बात करूँ तो उसमें बेसिक लेवल के क्वेश्चन आए थे, स्टाफ नर्स फीमेल का और मेल का जो कंबाइंड एग्जाम था, लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा टफ क्वेश्चन आया। मैंने भी पहले एग्ज़ाम दिया हुआ है तो उस टाइम मुझे पता था, इस बार का एग्ज़ाम भी सेम ऐसे ही आया हुआ है। थर्टी क्वेश्चन में से जो दस क्वेश्चन रीजनिंग के आते हैं वो थोड़ा ईजी होता है, बाकी जो जनरल नॉलेज से पूछा जाता है तो बहुत ही ज़्यादा टफ क्वेश्चन होता है। साथ में बात करूँ कि आ, अब जो सात तारीख वाले एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, तो मैं उनको बता दूं कि अगर इस आज का जो एग्ज़ाम हुआ है, मेरे पास तो मैंने एग्ज़ाम नहीं दिया तो मुझे नहीं पता कि किस टाइप के क्वेश्चंस आए थे। अगर दूसरे चैनल्स पे आपको क्वेश्चन देखने को मिल जाते हैं तो सभी लोग क्वेश्चन को एक बार ज़रूर देखें। जितने क्वेश्चन मतलब जिस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें आए होंगे, सेम सारे Paper में एक ही क्वेश्चन मतलब एक ही टाइप के क्वेश्चन आएंगे। सपोज़ कि किसी Paper में विटामिन से रिलेटेड क्वेश्चन आया तो दूसरे वाले शिफ्ट में भी एक क्वेश्चन विटामिन का होगा, तीसरे वाले शिफ्ट में भी अगर सात तारीख में भी एग्जाम होगा तो विटामिन से एक क्वेश्चन आएंगे। मतलब जिस टॉपिक से रिलेटेड इन्होंने क्वेश्चन पूछा होगा, क्वेश्चन चेंज होंगे लेकिन टॉपिक वही होगा। अगर क्रेनियल नर्व से पूछा है तो क्रेनियल नर्व के क्वेश्चन सभी में होंगे।
तो आपको बस एक काम करना है कि जहाँ से भी आपको पेपर देखने को मिले तो सारे पेपर्स को आपको देखना है, कैसे कैसे क्वेश्चन आए उसी टॉपिक से क्वेश्चन आपको मिलेंगे एग्जाम में। और वही क्वेश्चन तो वो नहीं होंगे लेकिन टॉपिक सेम होगा। अगर विटामिन के क्वेश्चन एक में पूछा है तो सब में पूछेगा, अगर बोन से रिलेटेड कोई क्वेश्चन पूछा है तो सब में क्वेश्चन चेंज होंगे लेकिन टॉपिक वही होगा। तो ये UPCHO में ऐसा देखने को मिलता है। Paper Hard आएगा तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। अभी आप अपने आप को असेस ना करें क्योंकि इसमें होगा नॉर्मलाइजेशन सारे शिफ्ट का। अगर जिस शिफ्ट का Paper Hard होगा तो उन लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Hard शिफ्ट का नॉर्मलाइजेशन भी उसी हिसाब से होता है। और जो लोग ईजी शिफ्ट में पेपर दिए हैं तो I think उनके क्वेश्चंस अच्छे खासे हुए होंगे। तो ईजी शिफ्ट वाले में तो पेपर अच्छा गया होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आज के किसी भी शिफ्ट का पेपर ईजी था। और 7 तारीख का भी पेपर ईजी नहीं होगा क्योंकि पहले शिफ्ट पहले दिन जो एग्ज़ाम होता है वो थोड़ा सा लेवल ईजी होता है कंपेयरिंग टू जो लास्ट में एग्ज़ाम होता है तो उसके पेपर बहुत Hard होते हैं। और 7 तारीख का जो सबसे लास्ट वाला शिफ्ट होगा उसका और भी ज़्यादा Hard होगा। ये मैं इसलिए बता रही हूँ कि पहले के जो पेपर्स हो चुके हैं उनका असेसमेंट मैं बता रही हूँ इस, इस वीडियो में। और मैं बता दूँ कि नॉर्मलाइजेशन होगा और इसलिए जिनका Hard शिफ्ट में था उनको प्रॉब्लम लेने की ज़रूरत नहीं है। ईजी शिफ्ट वाले ने तो अपने क्वेश्चन ही अटैम्प्ट किए होंगे ज़्यादा। अब मैं एक बात बताऊँ कि अगर आपके 60 क्वेश्चन मतलब कि अगर मिल जाते हैं, बहुत ही जल्दी इसका आंसर की आएगा। 7 तारीख को अगर एग्ज़ाम हो रहा है तो विद इन 1 वीक या फिर 2 वीक्स के अंदर आपका आंसर की आ जाएगा। तो अगर आपके 60 मार्क्स सही हैं, मतलब आपके 60 मार्क्स सही हैं तो आपका सिलेक्शन कोई भी नहीं रोक सकता है, चाहे वो कितना भी नॉर्मलाइजेशन हो या फिर ना हो। अगर आपके 60 मार्क्स से कम है तो डिपेंड करता है कि नॉर्मलाइजेशन कितना है, नॉर्मलाइजेशन पे ही आपका सिलेक्शन होगा। अगर आपका Paper Hard शिफ्ट में पड़ा हुआ है तो नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर इंक्रीज़ होंगे और नॉर्मलाइजेशन में बहुत ही ज़्यादा भी नंबर इंक्रीज़ होते हैं, कम भी नंबर इंक्रीज़ होते हैं। डिपेंड करता है कि आपके परसेंटेज ऑफ क्वेश्चंस कितने सही हैं। सपोज़ कि एक candidate है जिसका 60 क्वेश्चन सही है और एक candidate है जिसका 50 क्वेश्चन सही है सेम शिफ्ट में, तो नॉर्मलाइजेशन जो होगा जिसका 60 नंबर है उसके नंबर ज़्यादा इंक्रीज़ होंगे। ये डिपेंड करता है कि आपने कितने ज़्यादा क्वेश्चन सही किए हैं, उसी के अनुसार आपका नॉर्मलाइजेशन भी होता है। अब मैं बात करूँ कि सिलेक्शन का मैंने बता दिया कि जिनके 60 प्लस आएंगे वो श्योर है सिलेक्शन में, और उनसे थोड़े कम आएंगे। सपोज़ कि आप 55 से 60 के बीच में हो तो डिपेंड करता है नॉर्मलाइजेशन पे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एससी candidate के लिए 50 से 60 के बीच में भी है तो हो जाएगा सिलेक्शन, लेकिन ओबीसी और जनरल की बात करूँ तो 60 से नीचे, मतलब एक्चुअल मार्क नॉर्मलाइजेशन के पहले की मार्क्स की बता रही हूँ, नॉर्मलाइजेशन के पहले आपके 60 मार्क्स हैं तो कोई भी आपको सिलेक्शन से नहीं रोक सकता। तो सात तारीख सात तारीख को जो एग्ज़ाम देने जा रहा है उनके लिए सजेशंस है कि जहाँ से भी आपको पेपर मिल रहा है उसको देखिए और जिस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे गए हैं उस टॉपिक को एक बार रिवाइज करके जाइए, क्योंकि उससे ही रिलेटेड आपको क्वेश्चन नेक्स्ट एग्जाम में देखने को मिलेगा। अगर अलावा भी अगर आपको कोई डाउट है तो मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आज का आपका एग्ज़ाम कैसा रहा कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन आए थे ये भी आप कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, bye.